So hey guys, welcome back to my channel. और आज हम बात करेंगे scary teacher के बारे में। आखिर कौन है ये scary teacher, क्यों ये बच्चों को इतना ज़्यादा परेशान करती है, आज हम जानेंगे इस वीडियो में इसकी पूरी कहानी। तो चलिए शुरू करते हैं। एक स्कूल था जिसमें 45 साल की एक टीचर पढ़ाया करती थी। जी हाँ, हम बात कर रहे हैं इस scary teacher के बारे में, जिसको हम गेम में भी देखते हैं। इसको प्यार से क्या खाक, इसको लोग बुलाते हैं मिस टी कहकर। बस इसका पूरा नाम है मिस थेरेसा। मिस थेरेसा यानी ये मिस टी, ये कोई ज़ॉम्बी भूत या फिर कोई मेंटल लेडी नहीं है, ये एक नॉर्मल लेडी है, बट ये थोड़ी साइको टाइप है। ये मतलब इतनी ज़्यादा ख़तरनाक है कि ये अपने क्लास के बच्चों को बहुत ज़्यादा परेशान करती थी। बच्चों को इतना परेशान करती थी, उन्हें अलग अलग रूप से उन्हें टॉर्चर ही करती थी एक तरीके से, और बच्चे भी कुछ नहीं कर पाते थे। और धीरे धीरे इसका स्कूल में प्रमोशन होने लग गया और प्रमोशन होते होते इसकी पोस्ट बढ़ती चली गई और ये बन गई स्कूल की वाइस प्रिंसिपल। जी हाँ, जिसका इसने एक छोटा सा ऑफिस अपने घर में भी बना रखा है, जहाँ से ये अपने स्कूल का बाकी का काम कंटिन्यू करती है। इस टीचर का घर स्कूल से बहुत ज़्यादा दूर था, इसलिए इसको आने में टाइम लगता था। फिर इसने सोचा कि क्यों ना ये स्कूल के पास ही कोई घर खरीद ले। फिर इसने ख़रीदा ये वाला घर जो अभी हम गेम में देखते हैं। ये इस घर में आके रहने लगी और गेस what, जिन बच्चों को ये अपने क्लास में परेशान करती थी वो इसी घर के आसपास रहते थे। जो घर इस घर के बाहर बने हुए हैं वो उन्हीं बच्चों के घर थे। उनमें से मेन बच्चा था एलेक्स, जो इस गेम में प्लेयर के रूप में हम खेलते हैं। एलेक्स को जब पता चला कि मिस टी यानी मिस थेरेसा उसके पड़ोस वाले बंगले में आके रहने लग गई है, तो सारे बच्चों ने सोचा कि ये सही मौका है मिस टी से बदला लेने का। मिस टी से बदला लेने के लिए सारे बच्चों ने एक ग्रुप बना लिया और इन सब का लीडर था एलेक्स। एलेक्स और सारे बच्चों ने प्लान बनाया कि वो मिस टी को इतना परेशान करेंगे कि मिस टी टीचिंग तो छोड़ ही दे, वो उस घर को भी छोड़ के यहाँ से चली जाए। और सारे बच्चे एक एक करके उसको परेशान करते हैं। लेकिन क्या आपको पता है कि मिस टी की खुद की भी फैमिली थी? जी हाँ, अगर आप मिस टी के अंडरग्राउंड में जाओगे, मतलब इसके बेसमेंट एरिया में, तो वहाँ आपको एक छोटे बच्चे की तस्वीर पड़ी हुई मिलेगी, एक पिक्चर पड़ी हुई मिलेगी। वो कोई और नहीं, वो मिस टी का ही बेटा था, एक छोटा सा, जिसको एक्चुअली स्कूल में टॉर्चर किया गया था उसी में एक टीचर के द्वारा, जिसका बदला मिस टी दूसरे बच्चों से ले रही है। मिस टी के बच्चे के संग गलत हुआ है ये मानते हैं सब, लेकिन मिस टी जो कर रही है वो भी गलत है। तो सारे बच्चे मिलकर प्लान बनाते हैं और एक एक करके मिस टी को परेशान करना शुरू करते हैं, जैसे उसके सोफे पे पिन रख देना। ये तो बस एक शुरुआत थी। उसके बाद बहुत सारी चीज़ें करी मिस टी को परेशान करने के लिए, जो हमें एक्चुअली गेम में टास्क के रूप में भी मिलते हैं। एक दिन जब मिस टी ने एक लड़के को प्रैंक करते हुए पकड़ लिया तो मिस टी ने उसकी कैट को अपने घर में कैद कर लिया, जो हमने एक टास्क में छुड़ाई भी थी, आपको अगर याद हो तो। मिस टी को बिल्कुल नहीं पसंद कि कोई उसके घर में घुसे, इसलिए कभी हम खिड़की से उसके घर में घुसते हैं तो कभी उसके घर के दरवाजे को तोड़कर। लेकिन क्या आपको पता है, मिस टी अपने आप को बाहर लोगों को दिखाने के लिए एकदम अच्छी और स्वीट टीचर बनती है। मतलब वो उसका जो अपना खौफनाक रूप है वो सिर्फ बच्चों को क्लास में और जो बच्चा उसके घर में गलती से घुस गया उसको ही दिखाती है। मान लीजिए आप मिस टी के घर में घुसे हैं और मिस टी ने आपको देख लिया और आप बाहर जाते हैं भाग के, लेकिन जैसे ही आप मिस टी के घर से बाहर निकलेंगे गेट से, तब वो आपका पीछा छोड़ देगी। वो पीछा इसलिए छोड़ती है क्योंकि उसके घर के बाहर सीसीटीवी कैमरा लगे हुए हैं और वो नहीं चाहती कि जो दुनिया में उसकी इमेज बनी हुई है मोहल्ले में, स्कूल में, उस शहर में एक अच्छी और रिस्पेक्टेबल टीचर के रूप में, वो इमेज उसकी ख़राब हो। और हाँ, अगर आप मिस टी के घर को पूरा ऊपर से नीचे तक घूमोगे, मतलब पहली फ्लोर से लेके पूरा ग्राउंड फ्लोर तक और अंडरग्राउंड तक, तो आपको कुछ सीक्रेट पिक्चर्स मिलेंगी, कुछ फ़ोटोज़ मिलेंगे जो कि एक्चुअली उन बच्चों के हैं जिनको मिस टी ने अब तक सताया है, परेशान किया है। जी हाँ, और ये उन बच्चों की फ़ोटोज़ को अपने घर में रख लेती है एक याद के रूप में कि मैंने इस बच्चे को परेशान किया था। सीरियसली कितनी क्रीपी और अजीब सोच है इस टीचर की। इसने अपने घर में बड़े बड़े घंटे भी रख रखे हैं, आप देख सकते हो ये बेल टाइप, ये इसने इसलिए रख रखे हैं ताकि कोई भी जानवर अगर इसके घर में घुस आए तो ये इस बेल को बजा के उसे भगा देती है, अदरवाइज़ ये उसे कैद करके रख लेती है, जैसे उसने एक कैट को कैद करके रखा था। आपको क्या लगता है बच्चे जो इस टीचर के संग कर रहे हैं वो सही है या गलत? मुझे कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइएगा, मैंने भी यही किया है। <laughs> आज की वीडियो के लिए केवल इतना ही। अगर आपको ये मेरी पहली स्टोरी वीडियो पसंद आई तो लाइक करें एंड मुझे कमेंट करके बताएं आपको ऐसी और वीडियो चाहिए कि नहीं चाहिए। Thank you so much, thanks for watching. Scary teacher, shy shy shy, डरावना sound effect, homemade, no copyright. I see you.